अगर हम लोग बात करते हैं power system की, तो power system हमने जो बनाए थे, जो भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर power system जो डिज़ाइन करे थे, उसका अल्टीमेट गोल था कि हम लोग क्या कर सकें, हम लोग जो भी हमारी कंज्यूमर की डिमांड है उसको पूरा कर सकें, साथ साथ प्रॉफिट अर्न कर सकें। यानी कि जो अल्टीमेट गोल था power system को डिज़ाइन करने का था वो था कि भाई कंज्यूमर की जो रिक्वायरमेंट थी, यानी कि एक तरफ हमारे पास डिमांड है, एक तरफ हमारे पास सप्लाई है, इन दोनों को मिला देते हैं और जो प्रॉफिट आएगा वो भी हमारा, और जो भी इससे हेल्प हो जाएगी कंज्यूमर भी यूज़ कर सकता है। तो ये ओवरऑल कह सकते हो तुम्हारा जो ओवरऑल मोटिव था power system को डिज़ाइन करने का, ठीक है। नाउ लेकिन अगर power system के मेन ऑब्जेक्टिव की बात करें तो वो था, वहाँ पे सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होता है कि power generated must be equal to the power demanded. यानी कि power system हमेशा कोशिश ये रहती है कि उतनी ही पावर जनरेट करे जितनी पावर डिमांड की ज़रूरत है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा कैच है। अगर हम पावर स्टेशन को ध्यान से देखें तो वहाँ पे एक कांस्टेंट जनरेशन होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हम लोग प्राइम मूवर की अगर हम लोग फिक्स कर दें प्राइम मूवर की रोटेशन और प्राइम मूवर की सप्लाई जो है, जैसे कि स्टीम है, थर्मल है, जिससे भी हम बना रहे हैं, अगर उसको हम फिक्स कर दें तो हमारे जो पावर जनरेट होगी वो कांस्टेंट हो जाएगी। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं लोड की, तो लोड जो है वो एक एक्सटर्नल करेक्टरिस्टिक है, यानी कि वो आउट ऑफ कंट्रोल है, और इसीलिए लोड जो होते हैं वेरिएबल होते हैं नेचर में। फॉर एग्जांपल, अगर तुम्हारे घर में UPPCL की सप्लाई आ रही है तो वहाँ पे सप्लाई तो कांस्टेंट की जा सकती है, पर तुम कितना लोड लगाओगे, कब तुम टीवी चलाओगे, कब कौन सा कंज्यूमर मोटर ऑन करेगा, ये सब चीज़ें वेरिएबल होती है नेचर में। तो इन्हीं सब चीज़ों के लिए आज हम लोग डिस्कस करेंगे load on power system के बारे में, यानी कि हम लोग स्टडी करेंगे कि power system पे कैसा लोड होता है, किस तरीके के लोड होते हैं और लोड के वेरिएबल होने का क्या-क्या दिक्कतें होती हैं। इन सब चीज़ों के बारे में आज चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि भाई power system के चैलेंजेस क्या हैं, तो चैलेंजेस की अगर बात करें तो जो भी हमने जो पावर स्टेशन जो हम प्लांट करते हैं, चाहे वो रिन्यूएबल हो या फिर नॉन रिन्यूएबल हो, जैसा कि थर्मल या फिर वैसे मैंने यहाँ पे एग्जांपल भी लिया, कोई भी किसी भी तरीके के पावर स्टेशन जो तुम प्लांट कर रहे हो उसका एक सिंपल सा रोल मैंने अभी बताया कि उसका काम होता है लोड की डिमांड को फुलफिल करना, ठीक है। नाउ अब हम क्या चाहते हैं ऐसा यूटिलिटी, ऐसा owner of the power station की हमारा जो प्लांट है वो मैक्सिमम एफिशिएंसी पे ऑपरेट करे, क्योंकि मैक्सिमम एफिशिएंसी जब ऑपरेट करेगा तो वहाँ पे हमारे क्या होता है, वो काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकल भी पड़ता है और हमारी मशीन्स हेल्दी कंडीशन में रहती हैं, ठीक है। यानी कि alternator run at rated capacity. तो मैक्सिमम एफिशिएंसी का मतलब क्या हुआ कि हम अगर चाहते हैं कि हमारा पावर स्टेशन मैक्सिमम एफिशिएंसी पे ऑपरेट करे, इसका मतलब हुआ कि अल्टरनेटर जो है वो अपनी रेटेड कैपेसिटी, यानी कि जो भी उसकी कैपेसिटी है, जितने भी एमवीए का लेके आए हो उस पर अपना बिल्कुल तगड़े से दौड़े, जो भी उसका रेटेड पावर है, ठीक है। ये रिक्वायरमेंट है यूटिलिटी की। नाउ लेकिन अगर लोड की बात करें तो ये वेरिएबल है नेचर में। Now variable मतलब वेरिएबल नेचर में होने की वजह से ये क्या करता है, ये अल्टरनेटर को फोर्स करता है कि वो रन करे बिलो रेटेड या फिर अबव रेटेड स्पीड, ठीक है। तो यानी कि देखो मैंने आपको बताया कि भाई यूटिलिटी क्या चाहते हैं, यानी कि ऐसा owner of the power station हम चाहते हैं कि हमारा अल्टरनेटर रेटेड कैपेसिटी पे चले, पर लोड यानी कि कंज्यूमर साइड की अगर हम चले जाएं तो कंज्यूमर को नहीं पता कि तुम्हारी रेटेड कैपेसिटी कितनी है, वो अपनी सुविधा अनुसार अपना लोड को एडजस्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्या है, काउंटर चीज़ें हैं, एक दूसरे के अपोजिट चीज़ें हैं, यानी कि एक तरफ कांस्टेंट चीज़ है, एक तरफ वेरिएबल इन नेचर है। और ये जो वेरिएबिलिटी है लोड की, इसकी वजह से अल्टरनेटर जो होते हैं इनको हमें फोर्सफुली या तो लो स्पीड पर चलाना पड़ता है या हाई स्पीड पर चलाना पड़ता है। ना अब ऐसा क्यों? तो इसके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट इक्वेशन अगेन जो मैंने पीछे देखी थी कि इंपॉर्टेंट इक्वेशन क्या है कि power generated must be equal to the power demanded. Reason क्या है भाई, हम पावर को स्टोर नहीं कर सकते, ये बात बड़ी सिंपल सी है। यानी कि जितनी डिमांड है अगर आप जो पावर है अगर उससे ज़्यादा बना दोगे, फॉर एग्जांपल हमने सोचा कि भाई आज जो होगी सर्टेन मेगावाट की डिमांड आएगी, लेकिन डिमांड आई कम और हमने पावर ज़्यादा बना दी, तो ऐसे केस में वो पावर पूरी की पूरी वेस्ट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हम लोग जो है पावर को स्टोर नहीं कर सकते। अगर स्टोर कर सकते होते तो बैटरियाँ भर भर के हम लोग रख लेते और जब ज़रूरत होती तब हम लोग ये काम कर पाते। लेकिन अभी भी थोड़े बहुत तरीके आए हैं, जैसे कि बहुत सारे स्पिनिंग रिजर्व और बहुत सारे तरीके पंप हाइड्रो स्टोरेज बहुत तरीके आए हुए हैं जिसमें हम लोग कोशिश करते हैं। जैसे एक, एक नोवल तरीका है ग्रेविटी सिटी, इसके अंदर जब लाइट होती है तो हम जब लाइट हमारे पास एक्सेस में होती है तो हम कुछ एनर्जी को स्टोर कर लेते हैं in the form of weight, ठीक है। तो ये एक तरीका आया हुआ है। कई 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 जगहों पे हम लोग क्या करते हैं, स्पिनिंग रिजर्व बना लेते हैं कि जैसे for example hydro power plant है हमारे पास, अगर बत्ती ज़्यादा बना रहे हैं हम लोग, पावर ज़्यादा जनरेट कर रहे हैं डिमांड से, तो हम क्या करते हैं उस समय मोटर चला के वो पानी को हम लोग स्टोर कर लेते हैं, ठीक है। और जब रिक्वायरमेंट होती तो उस पानी को रिलीज़ करके टर्बाइन घुमा देते हैं। So these are different type of method, but ये एक बहुत ही स्मॉल पोर्शन ऑफ पावर को स्टोर कर सकते हैं। तो मेजॉरिटी की बात करें तो अगर हम लोग पावर ज़्यादा बना देंगे डिमांड से तो पावर को स्टोर नहीं कर पाएंगे, वो सारी की सारी पावर वेस्ट हो जाएगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि we can't access, we can't store excessive power. तो एक तो ये समस्या है ना। ठीक है, चलो अगर ऐसा नहीं कर सकते तो कम बना लेते हैं। तो अगर आपने जनरेटेड पावर डिमांडेड से कम बनाई तो ऐसे केस में सिस्टम जो होगा वो कोलैप्स कर जाएगा। क्यों? क्योंकि ऐसे केस में यानी कि जब लोड ज़्यादा है और पावर कम बन रही है तो नेगेटिव टॉर्क बढ़ता चला जाएगा जनरेटर के अंदर, जिसकी वजह से क्या होगा, जनरेटर अपना सिंक्रोनिज्म लूज कर देगा और अल्टरनेटर बंद होने की नौबत आ सकती है। यानी कि जो ग्रिड फेलियर की जो कहानी है वो रिपीट हो सकती है। तो यानी कि ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है कि हम जनरेटेड पावर को कभी भी डिमांडेड पावर से कम नहीं कर सकते, ठीक है। यानी कि दोनों समस्याएं हैं, यानी कि तो हमें कैसे भी करके इंजीनियर के पास सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि हमें कैसे भी करके इस इक्वेशन को बरकरार रखना होता है, यानी कि पावर जनरेटेड हर समय हमें मैच करानी होगी पावर डिमांडेड से। समझ में आ रही बात ये? तो अब पहले देखते हैं कि ये तो समस्या हो गई, अब इसकी वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। यानी कि ये जो variable load है, मेन समस्या हमारी क्या है, variable load. अब इस variable load को निजात पाने के लिए, इस variable load की वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, क्या-क्या हमें चेंजेस करने पड़ते हैं एज अ यूटिलिटी। तो सबसे पहले हमें एक्स्ट्रा जनरेटिंग यूनिट की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि हमें क्या होगा, हमें एक्स्ट्रा जनरेटिंग यूनिट अपने पास रखनी पड़ेगी, क्योंकि खुदा ना खास्ता किसी समय किसी भी वजह से अगर एक्स्ट्रा डिमांड आ गई तो वो कहाँ से पूरी करोगे, या तो तुम अपना स्टेशन को शट डाउन करवाओ, ब्लैकआउट करवाओ, या फिर उसको डिमांड को पूरी करो। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें कई सारे जनरेटिंग यूनिट्स अपने सिस्टम के अंदर रखने पड़ते हैं। आ, कह सकते हो कि जनरली ये जो लोड पे ऑन लोड नहीं होते हैं, यानी कि ये ऑफ पोजीशन में रहते हैं और जब इन्हें हम तभी ऑन करते हैं जब हमारे पास रिक्वायरमेंट आती है। तो एक्स्ट्रा जनरेटिंग यूनिट जनरली यानी कि नॉर्मली ये स्विच ऑफ रहेंगे, इनको हम तब ऑन करते हैं जब हमें ज़रूरत होती है, ठीक है। एक तरीका तो ये हो गया। कई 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 यूटिलिटी स्टेशन पे क्या होता है कि हम लोग ये जो एक्स्ट्रा जनरेटिंग यूनिट है इन्हें ऑन करके रखते हैं, एज अ रिजर्व की तरह रखते हैं, ये भी ऑन रहते हैं, हर समय चलते रहते हैं नो लोड पे, और जैसे ही हमें ज़रूरत होती है तो हम इनको कनेक्ट कर देते हैं। यानी कि ऑन करने का, यानी बहुत बार ऐसा होता है कि हम वो जब भी तुम किसी जनरेटिंग यूनिट को ऑन करोगे तो it is a tough task, क्योंकि तुम उसे जीरो से स्टार्ट करोगे देन सिंक्रोनाइज कराओगे ग्रिड से। तो इसके लिए क्या होता है, इसको बचाने के लिए कभी-कभी यूटिलिटीज़ क्या करते हैं कि अपने जनरेटिंग यूनिट्स को ऑन पोजीशन पे ही रखते हैं, ठीक है, स्टैंड बाई मोड पे रखते हैं, यानी कि वो ऑन है लेकिन यूज़ नहीं हो रहा है, नो लोड पे ऑन है। तो ऐसे केस में क्या होता है, जैसी रिक्वायरमेंट आती है तो एकदम से हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारे जो स्टैंड बाई मोड पे थे उन्हें हम कनेक्ट कर देते हैं सिस्टम से, और हमें उससे टाइम बच जाता है, यानी कि तुरंत ही हम लोग को एक्स्ट्रा रिजर्व मिल जाता है। बट ये बहुत ही ज़्यादा अनइकोनॉमिकल मेथड है, क्योंकि सोचो तुम ज़रूरत है एक जनरेटर की, तीन जनरेटर तुमने ऑन करके रखे हुए हैं केवल इस पर्पज से कि जब ज़रूरत होगी तब हम उसको कनेक्ट करेंगे, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो जब कोई भी जनरेटर अगर तुम नो लोड पे भी चलाओगे तब भी तुम्हें कुछ रॉ मटेरियल देखना पड़ेगा, कुछ उसके अंदर डीरेटिंग हो रही होगी, कुछ रप्चर हो रहा होगा, ठीक है, समझ में आ रही बात है। तो सोच के देखो तीन जनरेटर केवल इसलिए ऑन है कि कभी बत्ती की ज़रूरत पड़ेगी लाइट की, तब हम उनको कनेक्ट करेंगे। तो this is the total waste of money. तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है जो कि पुराने समय में होती थी, अब तो बहुत सारे नए मेथड आ गए। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम थी जो कि variable load के कारण पहले के समय में हमें झेलनी पड़ती थी। दूसरी, हमें एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ती थी ड्यूरिंग पीक टाइम, यानी कि क्या होता था भाई, हम अगर रिक्वायरमेंट आ गई और अगर मैं कह रहा हूँ कि मेरे को पावर बना ज़्यादा बनानी है तो उसके लिए क्या तरीका है, सीधी सी बात है, उसके लिए अगर आप थर्मल Power Plant में हो तो आपको स्टीम ज़्यादा बनानी पड़ेगी, हाइड्रो में हो तो वॉल्व ज़्यादा खोलने पड़ेंगे, हर तरीके से आपको ज़्यादा रॉ मटेरियल डालना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि पावर जो जनरेट होगी वो यूनिवर्सली ऐसा तो नहीं है कि एकदम से आ जाएगी, हाइपोथेटिकल नहीं है, आपको कहीं ना कहीं रॉ इनपुट देना पड़ेगा। तो ऐसे समय के लिए यानी कि हमें extra power extra peak time पे पीक लोड को टैकल करने के लिए हमें एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल हर समय अपने पास रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल है ये भी काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली पड़ता था। So it is again a waste of money. अगर हमें लोड के अंदाज़ा नहीं है कि कब लोड कितना जाएगा, हमें कुछ भी नहीं पता लोड के बारे में, हम ये मान के चल सकते हैं कि लोड कभी भी बढ़ सकता है, तो ऐसे में हमें ये दोनों पैसे काफ़ी ज़्यादा अनइकोनॉमिकल मेथड बनेंगे, चाहे जनरेटिंग यूनिट ज़्यादा रखो और या फिर रॉ मटेरियल रखो, ठीक है। तीसरा सबसे बड़ी समस्या प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ जाती है। अब ये क्यों बढ़ती है? तो देखो, जब भी हम बात करते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की, कोई भी कोई भी प्लांट है हमारे पास किसी भी तरीके का हो, उसका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होता है वो तभी मिनिमम होगी जब वो अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी पे ऑपरेट करता है। मैंने पीछे भी बताया था कि यूटिलिटी क्या चाहती है कि हमारा सिस्टम जो है वो मैक्सिमम एफिशिएंसी पे ऑपरेट करे। तो कोई भी प्लांट वो तभी उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिनिमम होगी जब वो अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी पे ऑपरेट करेगा। ना मैक्सिमम एफिशिएंसी पे ऑपरेट करने का मतलब है कि फुल लोड कैपेसिटी पे, ये चीज़ हमने पीछे सीखी थी कि फुल लोड कैपेसिटी पे जब कोई प्लांट रन करेगा तभी उसकी एफिशिएंसी मैक्सिमम होगी। लेकिन अगर हम बात करते हैं लाइट लोड पीरियड की, जैसे light load period in the sense कि जब हल्का लोड होता है, जैसे कि रात के समय में, ठीक है, तो जैसे कि रात के समय में हो गया, या कभी ऐसा कोई टाइम है कि जब मशीनें बंद हैं, फॉर एग्जांपल आज संडे है तो इंडस्ट्री सारी ऑफ है, ऐसे करके अगर कोई समय होता है जिस दिन इंडस्ट्रीज बंद होती हैं, तो ऐसे समय में क्या होता है, लाइट लोड होता है। या इंडस्ट्री जब शाम को बंद हो जाती हैं रात के टाइम में, सबसे ज़्यादा रात का समय यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, तो ऐसे केस में जो अगर हम रात के समय को देखें तो plant operate below rated capacity, क्योंकि ऑब्वियसली चीज़ है डिमांड एकदम से कम हो गई है, और ऐसे केस में क्या होगा कि जो हमारा सिस्टम है, जो प्लांट है, उसको अपने रेटेड कैपेसिटी से कम पे चलाना पड़ेगा, वरना क्या होगा, ज़्यादा पावर बनेगी तो पावर वेस्ट होगी, वो भी बेकार है। तो हम लोग क्या करते हैं, बिलो रेटेड चलाते हैं। अब बिलो रेटेड अगर तुम चलाओगे तो ऐसे केस में क्या होगा, प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि भाई प्रोडक्शन कॉस्ट तब सबसे कम आएगी जब हम फुल कैपेसिटी पे चलाएंगे, रेटेड रेटेड कैपेसिटी पे, मैक्सिमम एफिशिएंसी पे। लेकिन हम तो चला रहे हैं बिलो कैपेसिटी, ठीक है, समझ में आ रही बात है, बिलो रेटेड कैपेसिटी। तो जब हम बिलो रेटेड कैपेसिटी चलाते हैं तो प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ जाती है, so that is the case, ठीक है। अरे भाई फुल लोड पे नहीं चला सकते हो तो 80% ऑफ फुल लोड कैपेसिटी पे चला लो, ये भी ठीक होता है। लेकिन बिलो रेटेड काफ़ी हद तक अगर नीचे चले जाओगे तो ऐसे केस में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो variable load के वेरिएबल होने के कारण क्या हुआ कि हम लोग की प्रोडक्शन कॉस्ट भी ज़्यादा बढ़ने लगी। यानी कि अगर मुझे लोड का कुछ अंदाज़ा नहीं है तो मैं तो अपने सिस्टम को नॉर्मली चलाऊंगा, अब एकदम से रात में सिस्टम स्लो हो जा रहा है, डिमांड कम हो जा रही है, तो ऐसे केस में बिलो रेटेड जाऊँगा और कॉस्ट बढ़ जाएगी। तो इसीलिए जब भी हम बात करते हैं लोड के वेरिएबल नेचर की, तो लोड का जो वेरिएबल नेचर है इसको टैकल करने के लिए एक्स्ट्रा अल्टरनेटर की ज़रूरत पड़ जाए या एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल या फिर हमें बिलो रेटेड चलाना पड़े, इन सारी वजहों से क्या होता है, यूटिलिटी को बहुत बड़ा लॉस होता है। बात समझ में आ रही है ना? अगर हम लोग लोड के बिहेवियर को देखें तो हमारा पूरा power system हमने इस तरीके से डिज़ाइन करा था कि जो भी लेन देन हो रहा है पावर का, जो भी डिमांड है, जो भी चीज़ें हैं, ये लोड का बिहेवियर के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड कर जाती हैं। यानी तुम्हारा पावर स्टेशन कैसे ऑपरेट करेगा और कितनी सस्ती बिजली बनाएगा, ये सारी की सारी बातें इस बात पर डिपेंड करती हैं कि क्या हम लोड के वेरिएबल नेचर को प्रिडिक्ट कर सकते हैं, क्या हम ये चीज़ प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि लोड कितना होगा। यानी कि प्रिडिक्शन या फोरकास्ट, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हम कैसे भी करके हमारी कोशिश रहती है जब भी हम पावर स्टेशन सेटअप करते हैं तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लोड को हम लोग प्रॉपर एनालाइज करें उस जगह के। तो it is very important to analyse the load on power station, यानी कि जब भी तुम कोई स्टेशन सेटअप कर रहे हो तो लोड के बिहेवियर को समझना बहुत ज़रूरी है। नाउ ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि एक तो सबसे पहली चीज़ सेफ इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन, यानी कि भाई हम मान के चलते हैं कोई कॉलोनी में Transformer लगा रहे हो तो वहाँ के लोड के हिसाब से Transformer लगेगा। अगर तुमने कम लगाया तो लॉस आएगा क्योंकि Transformer तुमने बहुत बड़ा लगाया था तो तुम तुम लॉस में चले जाओगे, और कम पावर का लगा दिया तो रातों रात वो जल जाएगा, तो तुम्हें रोज़ नया Transformer लगाना पड़ेगा। तो इसीलिए इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलमेंट जो हम कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन जो कर रहे हैं, ठीक है, वो सही करेंगे।
और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, स्टेशन की साइजिंग सही करेंगे। भाई अगर हम बरेली के लिए पावर स्टेशन लगा रहे हैं या एक छोटे शहर के लिए स्टेशन पावर स्टेशन लगा रहे हैं, तो ये ज़रूरी है कि वो उस पर्टिकुलर सिटी के लोड के अकॉर्डिंग हो। ऐसा नहीं है कि पूरे इंडिया भर के लोड के अकॉर्डिंग हम स्टेशन लगा दें। तो भाई ये कौन डिसाइड करेगा, यानी कि कितना बड़ा हमारा पावर स्टेशन होगा, जनरेटिंग स्टेशन कितना बड़ा हमें लगाना है, ये सारी की सारी चीज़ें इसी बात पे डिपेंड करेंगी वो कैसा लोड उठाने वाला है, ठीक है। क्योंकि अगर हम लोग ज़्यादा बड़ा स्टेशन लगा देंगे तो अंडररेटेड चलेगा, तो भाई ऐसे केस में अगेन हमारे लॉस हो जाएगा और अनइकोनॉमिकल मेथड होगा। और वहीं पे अगर हम लोग छोटा स्टेशन लगा देंगे तो ओवरलोडेड हो जाएगा, तो उसके अंदर फेलियर होने लग जाएंगे, सिस्टम फेल होने लगेगा, क्योंकि कैपेसिटी नहीं होगी, रिजर्व कैपेसिटी बिल्कुल जीरो होगी, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी समस्या थी। इसके लिए एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। जहाँ पे भी, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने सुना होगा कहीं पे भी अगर मेट्रो भी हम लोग लगाते हैं तो वहाँ के ट्रैफिक को एनालाइज करते हैं, देखते हैं निकाल के कि कितना ट्रैफिक है, कितने लोग हैं यार जो मेट्रो को यूज़ करेंगे और क्या उस शहर को ज़रूरत है कि नहीं। बिल्कुल उसी तरीके से पावर स्टेशन में भी जब हम कहीं भी पावर स्टेशन सेटअप करते हैं तो देखते हैं कि उसको कौन कौन से लोड के लिए उठाना उठा बनाया जा रहा है और वो लोड का बिहेवियर कैसा है। समझ में आ रही बात है। तो अब लोड के बिहेवियर को एनालाइज कैसे कर सकते हैं यार, कैसे हम एक ऐसी चीज़ जो कि अनप्रडिक्टेबल है, जो कि ऐसी चीज़ जो कि हमारे कंट्रोल के बाहर है, उसे कैसे प्रिडिक्टेबल बना सकते हैं। तो इसके दो तरीके, एक तरीका है लोड कर्व के थ्रू हम एनालाइज करेंगे और दूसरा तरीका है लोड ड्यूरेशन कर्व। ये दो कर्व ऐसे होते हैं जिनकी मदद से हम लोग इस लोड के बिहेवियर को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। नाउ अगर आपको अब तक का लेक्चर पसंद आया है, अगर आपको ये जो सीरीज़ मैं बनाता हूँ, जो power system, जो power system plus machine और इन सब के लेक्चर्स इतने डीप में जाके आपको देता हूँ मैं, इसमें काफ़ी एफर्ट लगता है। अगर आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, सुपर थैंक भेज सकते हैं और शेयर कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, क्योंकि जितने ज़्यादातर लोगों तक ये पहुँचेगा उतनी ज़्यादा दूर तक मैं लोगों को अपना मैसेज दे पाऊँगा, सिंप्लीफाई करके इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सिखा पाऊँगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इंजीनियरिंग सिखाना, मेरा मेन मकसद है। एग्जाम आप खुद क्रैक कर लेंगे अगर आप इंजीनियरिंग सीख जाते हैं। यहाँ तक हमने जितनी भी चर्चा करी है, अब आने वाले लेक्चर्स के अंदर अब load curve and load duration curve के ऊपर बात करेंगे। आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए धन्यवाद।